नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम अध्ययन करेंगे संत कबीर के पद अरे इन दो हुन राह न पाई। आइए देखते हैं इस पद का अर्थ एवं व्याख्या। अरे इन दो हुन राह न पाई, हिंदू अपनी करे बड़ाई, गागर छुवन न देई। वैश्या के पायन तर सोवे, यह देखो हिंदुआई। मुसलमान के पीर औलिया, मुर्गी मुर्गा खाई। खाला केरी बेटी ब्याह है, घर ही में करे सगाई। बाहर से एक मुर्दा लाए, धोए धाए चढ़वाई। सब सखियां मिल जेवन बैठी, घर घर करे बड़ाई। हिंदुन की हिंदुआई देखी, तुर्कन की तुर्काई। कहें कबीर सुनो भई साधो, कौन रहा वह जाई। संत कबीर इस पद में हिंदू और मुसलमान दोनों ही धर्मों के जो कट्टरता है, उस कट्टरता पर कड़ा प्रहार करते हैं और दोनों ही धर्मों में अपने अपने धर्मों को बड़ा दिखाने की जो कवायद है, जो लोग अपने अपने धर्म को बड़ा बनाने के चक्कर में एक दूसरे के धर्म को गालियां देते हैं, वो उन पर कड़ा प्रहार करते हैं कि दोनों ही धर्मों में कमियां हैं, भले ही वो अपने ही धर्म को कितना ऊंचा ही क्यों ना समझें। तो सबसे पहले वो हिंदुओं पर प्रहार करते हैं कि जो हिंदू हैं वो क्या कहते हैं और क्या करते हैं। वो कहते हैं कबीर जी कि अरे इन दो हुन राह न पाई, अरे इन दोनों को ही राह नहीं पाई। राह का मतलब रास्ता, इन दोनों को ही कोई रास्ता नहीं मिला। कौन सा रास्ता? परमात्मा के पास जाने का, अर्थात परमात्मा के साक्षात्कार का रास्ता इन दोनों ही धर्मों के लोगों को नहीं मिला। कौन कौन से दोनों धर्म? हिंदू और मुसलमान। हिंदू अपनी करे बड़ाई, गागर छुवन न देई। अब देखो, आज से लगभग 600 साल पहले की बात है। उस समय संत कबीर ने कहा था कि हिंदू अपनी करे बड़ाई, कि जो हिंदू अपनी बड़ाई करते हैं, गागर छुवन न देई, वो अपने गागर माने घड़ा, वो अपने घड़े को भी छूने नहीं देते हैं। ये उन लोगों के बारे में है, उन दलितों के बारे में है जो शूद्र, उस समय उनको शूद्र कहा जाता था, कि अपने से निम्न वर्ग के लोगों द्वारा ये जो हिंदू हैं ये अपने घड़े तक को नहीं छूने देते और ये अपनी बड़ाई करते हैं।
वैश्या के पायन तर सोवे, यह देखो हिंदुआई। यानी कहाँ तो एक तरफ ये दूसरों से अपने घड़ों को भी नहीं छूने देते, और वैश्या के पायन तर सोवे, और वैश्याओं के पैरों के तले सोते हैं, अर्थात रोजाना वैश्यागमन करते हैं। यह देखो हिंदुआई, ये देखो इनकी हिंदुआई कैसी हिंदुआई है। तो कबीर यहाँ स्पष्ट करते हैं कि भले ही हिंदू कितना ही अपने धर्म का पालन करता है, अपने आप को बड़ा कहता है, लेकिन उसमें भी कोई बड़प्पन वाली बात नहीं है, क्योंकि वो एक तरफ तो अछूतों को अपने घड़े को भी नहीं छूने देते और दूसरी तरफ वैश्याओं के पैरों तले जाकर सोते हैं, अर्थात वैश्यागमन करते हैं और अपनी बड़ाई करते हैं। अब बात करते हैं फिर मुसलमानों की। मुसलमान के पीर औलिया मुर्गी मुर्गा खाई, खाला केरी बेटी ब्याह है घर ही में करे सगाई। कि मुसलमान के पीर औलिया, कि मुसलमानों के जो पीर हैं, जो गुरु हैं औलिया, वो मुर्गी मुर्गा खाई, वो मुर्गी और मुर्गे खाते हैं। खाला केरी बेटी ब्याह है, खाला माने मौसी, जो अपनी माँ की बहन होती है, कि अपनी मौसी के घर में ही बेटी को, बेटी का ब्याह कर देते हैं, घर ही में करें सगाई और घर में ही सगाई कर लेते हैं। यानी कि अपने नाते रिश्तेदारी जो होती हैं, यानी कि जो मौसी हैं, चाची हैं, उन्हीं के घर में बेटी बेटाओं को ब्याह देते हैं। तो ये कैसे मुसलमान है, कैसा धर्म है इनका। बाहर से एक मुर्दा लाए धोए धाए चढ़वाई, सब सखियां मिल जैवन बैठी घर भर करे बड़ाई। कबीर जी आगे कहते हैं कि मुसलमान बाहर से कोई एक मुर्दा अर्थात मांस लाते हैं, मृत पशु का मांस लाते हैं और उसे धो करके साफ करके उसको पका लेते हैं। सब सखियां मिल जैवन बैठी और सब लोग एक साथ बैठ करके उसको खाते हैं और घर भर कर रहे बड़ाई, और सब लोग उसकी खूब बड़ाई करते हैं, प्रशंसा करते हैं। यानी ये कैसे लोग हैं जो इनके जो आध्यात्मिक गुरु हैं, जो पीर औलिया हैं, वो तो मुर्गी मुर्गा खाते हैं, मांस खाते हैं और अपने ही परिवार में शादियां कर लेते हैं, यानी कि अपने ही मौसी चाची के घर में शादी कर लेते हैं और बाहर से मृत पशुओं का मांस ला करके घर में खाते हैं और उसी की बड़ाई करते हैं। तो वे कहते हैं कि हिंदुन की हिंदुवाई देखी तुर्कन की तुर्काई, कि हिंदुओं की हिंदुवाई देख ली और तुर्कों की तुर्कों का तुर्कपन भी देख लिया, मुसलमानी रूप भी देख लिया। कहें कबीर सुनो भाई साधो कौन रहा हुए जाई। कबीर कहते हैं कि हे साधुओं सुनो, हे सज्जनों सुनो, कौन रहा हुए जाई, अब इनको कौन सा मार्ग मिले। इनकी दोनों के ही जो मार्ग हैं वो दोनों ही दोषपूर्ण हैं, अब इनको कोई राह नहीं मिल सकती।
तो इसका जो काव्य सौंदर्य है वो इस प्रकार है कि यहाँ हिंदुओं और मुसलमानों दोनों के धर्माचरणों पर प्रहार किया गया है। दोनों ही धर्म जो आपस में जो ढोंग आडंबर दिखाते हैं उन पर कड़ा प्रहार किया गया है। बाह्य आडंबर और पाखंड की कड़ी आलोचना की गई है और मांसाहारी प्रवृत्ति पर करारी चोट है। इसमें सधुक्कड़ी भाषा की भावव्यक्ति की गई है और सीधी सपाट बयानी है। कबीरदास जी ने दोनों ही धर्मों के इन मार्गों को गलत बताया है, दोषपूर्ण बताया है। इसमें कबीर की जो वाकपटुता है, जो निष्पक्षता है, वो बिल्कुल साफ जाहिर होती है, क्योंकि वो दोनों ही धर्मों में से किसी से भी पक्षपात नहीं करते हैं, दोनों ही धर्मों को खरी खोटी सुनाते हैं। और इसमें अनुप्रास अलंकार की छटा तो देखते ही बनती है कि कई अक्षर जो हैं वो एक साथ बार बार आए हैं, जैसे मुर्गी मुर्गा या माँ वर्ण की आवृत्ति है। और पंक्ति के अंत में, हर पंक्ति के अंत में ई है, यानी तुकांत है। कबीर की जो भाषा शैली है, उस भाषा शैली में इनकी जो भाषा है उसको खिचड़ी या इसको सधुक्कड़ी भाषा कहा जाता है, क्योंकि इनमें कई बोलियों के शब्द आकर के मिल जाते हैं। जो भाषा है वो बड़ी भावानुकूल है और सरल है और सरसता लिए हुए है। इनकी जो उद्बोधन शैली है उसके प्रयोग से भाषा प्रभावशाली बन गई है। ये छंद पद है और इसमें व्यंग्यात्मक व्यंग्यात्मकता है। इसकी जो भाषा है वो मुख्य रूप से ब्रज है और इसमें गेयता के गुण विद्यमान हैं और इसमें जो रस है वो शांत रस है। अब आते हैं पद संख्या दो, बालम आवो हमारे गेहरे। बालम आवो हमारे गेहरे, तुम बिन दुखिया देह रे। सब कोई कहे तुम्हारी नारी, मोको लागत लाज रे। दिल से नहीं लगाया तब लग कैसा स्नेह रे। अन्न न भावे नींद न आवे, गृह बन धरे न धीर रे। कामिन को है बालम प्यारा, ज्यों प्यासे को नीर रे। है कोई ऐसा पर उपकारी, पिवसों कहे सुनाए रे। अब तो बेहाल कबीर भयो है, बिन देखे जब जाए रे। प्रस्तुत पद में कबीर दास जी ईश्वर को प्रियतम और स्वयं को प्रियतम मानते हुए ईश्वर का आह्वान करते हैं। वे कहते हैं कि ईश्वर आकर उनकी व्याकुलता को शांत करें, क्योंकि कबीर अपने प्रियतम से मिलना चाहते हैं, परमात्मा का साक्षात्कार करना चाहते हैं।
वे कहते हैं कि आत्मा जो है वो परमात्मा से कह रही है कि हे प्रिय, आप हमारे शरीर रूपी घर में आइए, अर्थात हमारी आत्मा में निवास कीजिए। बालम आवो हमारे घेरे, कि प्रियतम रूपी परमात्मा हमारे घर आइए। तुम बिन दुखिया देह रे, तुम्हारे बिना ये जो शरीर है ये बड़ा दुखी है। सब कोई कहे तुम्हारी नारी मोको लगत राजे लाज रे, सब कोई मुझे तुम्हारी पत्नी कहते हैं और ऐसा सुन करके मुझे बड़ी लज्जा आती है। क्यों आती है? क्योंकि मुझे प्रियतम का, मेरे परमात्मा का प्रेम तो मुझे मिलता नहीं और लोग मुझे उनकी पत्नी कहते हैं। दिल से नहीं लगाया तब लग कैसा स्नेह रे, जब तक हमें अपने गले से नहीं लगाया, दिल से नहीं लगाया, तब तक कैसा प्रेम है। अर्थात परमात्मा ने उन्हें दिल से तो लगाया नहीं, तो स्नेह की अभिव्यक्ति कैसे हुई? क्योंकि प्रेम के प्रकटीकरण हेतु परमात्मा का आत्मा को अपने वक्ष स्थल से लगाना अत्यावश्यक है। अन्न ना भावे नींद ना आवे, गृह बन धरे ना धीर रे, कि मुझे ना अन्न भाता है, ना नींद आती है और ना ही मुझे धैर्य धारण होता है। मुझे घर में, बाहर, वन में कहीं भी मुझे धैर्य धारण नहीं होता है। गृह वन, घर और वन जंगल, कहीं भी मुझे धैर्य नहीं मिलता है। कामिन को है बालम प्यारा, कि मुझ कामनी को, मुझ नारी को तो मुझे बालम प्यारा है, जो प्यासे को नीर रे। जैसे प्यासे को पानी से प्रेम होता है, पानी प्यारा लगता है, ठीक वैसे ही मुझे भी अपने प्रियतम अच्छे लगते हैं। कौन से प्रियतम? परमात्मा। है कोई ऐसा परोपकारी पिवसों कहे सुनाए रे, क्या ऐसा कोई परोपकारी है जो मेरी बातों को मेरे पिया से जाकर के कह दे? अर्थात कबीरदास जी कहते हैं कि प्रियतम के समान प्रिय परमात्मा से उनकी इन व्यथा को कहने वाला कोई है क्या? अब तो बेहाल कबीर भयो है, बिन देखे जब जाए रे। कबीर कहते हैं कि मैं तो परमात्मा के वियोग में व्याकुल हो गया हूं, उनके बिना देखे अब मुझसे जिया नहीं जाता है। तो कबीर इस पद में परमात्मा को पा लेना चाहते हैं और परमात्मा के बिना वो अपने आप को दुखी महसूस करते हैं।
तो यहाँ जो चित्रण है वो अपने आप को एक विरहिणी स्त्री मान करके किया गया है। जो कबीर हैं वो अपने आप को विरहिणी स्त्री मानते हैं और परमात्मा को अपना प्रियतम मानते हैं। तो आत्मा और परमात्मा के मिलन की बात कही गई है। अब इसमें जो भावना है वो रहस्यात्मक भावना है और यहाँ प्रेम की जो उत्कट भावना देखने को मिलती है उसमें यहाँ वियोग श्रृंगार रस भी आता है, लेकिन क्योंकि ये भक्ति पद है, यहाँ परमात्मा को याद किया गया है, इसलिए यहाँ पर भक्ति रस है। इसमें भी भाषा वही खिचड़ी और पंचमेल है, सधुक्कड़ी है, लेकिन सरल है, सरस है और भावानुकूल है। इसमें लाक्षणिकता का प्रभाव स्पष्ट रूप से दिखाई देता है। इसमें हर पंक्ति के अंत में रे है, तो इससे जो भाषा है वो बड़ी सटीक बन पड़ी है और इसमें गेयता का भी पुट आ गया है, यानी कि इस पद को गाया जा सकता है। तो इसमें अनुप्रास अलंकार तो देखते ही बनता है। कोई कहे, इस तरह से, यानी कि जो एक अक्षर है वो बार बार आ रहे हैं। धरे न धीर, तो यहाँ ध वर्ण की आवृत्ति है, इसलिए यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है। और इसमें माधुर्य गुण तो है ही। तो इस प्रकार से ये इन दोनों पदों की व्याख्या है। और अब चलते हैं हम इस पाठ के प्रश्नोत्तरों की तरफ। तो पहला प्रश्न है, अरे इन दोहन राह न पाई से कबीर का क्या आशय है, वे किस राह की बात कर रहे हैं? तो जैसा कि पाठ पढ़ाते समय हमने बताया था कि परमात्मा को प्राप्त करने के लिए जिस रास्ते की, जिस पथ की आवश्यकता होती है, कबीर उस पथ की बात करते हैं, उस राह की बात कर रहे हैं। वो कहते हैं कि इन दोनों को ही वो रास्ता नहीं मिला जिससे परमात्मा की प्राप्ति हो सकती है, यानी कि जो भक्ति का मार्ग है उसे दोनों ही भटक चुके हैं। ये दोनों ही धर्म के आडंबरों में और ढोंग में लिप्त हो चुके हैं। इन दोनों की, दोनों को परमात्मा की भक्ति से कोई मतलब नहीं है, इनको केवल अपनी धार्मिक कट्टरता दिखानी है। एक तरफ तो जो हिंदू हैं वो छुआछूत करते हैं, दूसरी तरफ वैश्याओं के पैरों के तले जाकर सोते हैं, और उधर जो मुसलमान हैं वो मांसाहार करते हैं और अपनी चाची के घर में, अपनी मौसी के घर में ही सगाई संबंध कर लेते हैं, लेकिन फिर भी अपने आप को बड़ा दिखाते हैं। तो इस तरह से इन दोनों ही धर्मों को मुक्ति का मार्ग नहीं मिल पाया है।
दूसरा प्रश्न है, इस देश में अनेक धर्म, जाति, मजहब और संप्रदाय के लोग रहते थे, किंतु कबीर हिंदू और मुसलमान की ही बात क्यों करते हैं? देखिए, ये जो बात है ये पंद्रहवीं सदी की बात है और उस समय मुस्लिम आक्रांता भारत में आ चुके थे और मुख्यतः हिंदू और मुसलमान ही रहते थे, लेकिन इनसे पहले जो बौद्ध हैं, जैन हैं, वो भी यहाँ रहते थे। लेकिन बात ये थी कि सबसे ज़्यादा धार्मिक आडंबर हिंदू और मुसलमान इन दोनों ही धर्मों में थे और आए दिन इन दोनों ही धर्मों में अपनी श्रेष्ठता साबित करने के लिए एक दूसरे में सांप्रदायिक झगड़ा होता रहता था। तो सबसे ज़्यादा समझाने की ज़रूरत इन दोनों ही धर्मों के लोगों की थी। तो वहाँ उनका जो आसपास का वातावरण था वो भी इन दोनों धर्मों के मानने वालों का था। तो इसलिए इन दोनों धर्मों की कमियों को और खूबियों को कबीर भली भांति पहचानते थे, इसलिए वो इन दोनों की बात करते हैं। प्रश्न नंबर तीन, हिंदुन की हिंदुआई देखी तुर्कन की तुर्काई के माध्यम से कबीर क्या कहना चाहते हैं, वे उनकी किन विशेषताओं की बात करते हैं। हिंदुन की हिंदुआई देखी तुर्कन की तुर्काई, इसके माध्यम से कबीर यह कहना चाहते हैं कि उन्होंने हिंदुओं को अपने धर्म की बड़ाई करने और अपने धर्म को पवित्रतम बताने के बाद भी वैश्याओं के पैरों के पास सोते हुए देखा है। इसी प्रकार मुस्लिमों को भी मुर्गे मुर्गे का मांस खाते हुए देखा है और दूसरे जीवों की हत्या करते हुए देखा है। तो वे कहना चाहते हैं कि जब हिंदू अछूतों को अपना जल नहीं छूने देते, जल के पात्र को नहीं छूने देते, क्योंकि वे मानते हैं कि उनके छूने से जल का पात्र अपवित्र हो जाता है, जबकि वो वैश्याओं के पैरों तले जाकर सोते हैं, वहां उनकी पवित्रता नष्ट नहीं होती है। तो यहां कबीर अपनी स्पष्टवादिता और निर्भीकता दिखाते हुए इन दोनों पर ही व्यंग्य करते हैं कि तुर्कों की भी जो तुर्काई है वो भी हमने देख लिया, वो भी पवित्र नहीं है, उनमें भी तमाम बुराइयां हैं। अब आते हैं अगले प्रश्न पर। कौन राह वह जाई का प्रश्न कबीर के सामने भी था। क्या इस तरह का प्रश्न आज समाज में मौजूद है? उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। देखिए कि जो कबीर हैं वो कबीर गृहस्थ आश्रम में रहते हुए भगवान की भक्ति करते थे। वो परमात्मा का साक्षात्कार करना चाहते थे, लेकिन आडंबर नहीं चाहते थे।
धर्म का पालन करना मनुष्य के आध्यात्मिक विकास के लिए बहुत आवश्यक है, लेकिन यदि उसमें पाखंड भर जाए, उसमें अंधविश्वास भर जाए, तो भक्ति के मार्ग से भटक जाते हैं। ना तो उनको भक्ति मिलती है, ना ही उनको मुक्ति मिलती है। वो इस संसारिक, इस सांसारिक जाल में और ज़्यादा उलझ करके रह जाते हैं। तो अब बात आती है कि क्या इस तरह का जो प्रश्न है वो आज के समाज में भी मौजूद है? तो आज आप देखेंगे कि आज के बुजुर्ग तो बुजुर्गों में तो है ही, लेकिन आज का जो युवा है वो भी इनमें कम लिप्त नहीं है। वो भी इन धार्मिक आडंबरों में और अंधविश्वासों में बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेते हैं। तरह तरह के वस्त्र पहनना जो भी, जो कि किसी धर्म विशेष को दिखाते हैं, उनकी आरती गाना, भक्ति पाठ करना, मंदिरों में जाना, मस्जिदों में जाना, विभिन्न प्रकार के तीर्थ स्थलों की यात्रा करना, ये सब आजकल चलन बढ़ चुका है। और आप देख रहे होंगे कि जहाँ जहाँ मंदिरों की प्रधानता है वहाँ वहाँ कितने तरह के तमाम तरह के ताबीज़, मालाएं, तुलसी की मालाएं और तस्वीरें, मूर्तियाँ, इनका कितना चलन बढ़ गया है। ठीक उसी तरह से मुसलमान, मुसलमानों में भी है। उनमें भी उनकी जो मज़ार हैं और तरह तरह के जो ताबीज़ हैं वो उनमें पहने जाते हैं। हर बात पर अल्लाह को और खुदा को याद किया जाता है। तो खुदा को याद करना और उनके नाम पर किसी तरह के धार्मिक आडंबरों में लिप्त होना दोनों ही अलग चीज़ है। तो ये जो बुराइयां हैं ये आज भी समय हमारी समय अब वर्तमान में व्याप्त हैं, बल्कि पहले से और भी ज़्यादा हैं। अब प्रश्न है पांचवा, बालम आवो म्हारे घेरे में कवि किसका आह्वान कर रहे हैं और क्यों? बालम आवो हमारे घेरे, इसमें कवि कबीर परमात्मा का आह्वान करते हैं। परमात्मा को वे प्रियतम के रूप में याद करते हैं और उन्हें अपनी आत्मा के पास बुलाना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि जब तक प्रेमी और प्रेमिका का मिलन नहीं होगा, अर्थात आत्मा का परमात्मा से मिलन नहीं होगा, तब तक मुक्ति का मार्ग नहीं खुलेगा। इसलिए वो उनका आह्वान कर रहे हैं। अगला प्रश्न है, अन्न ना भावे नींद ना आवे का क्या कारण है, ऐसी स्थिति क्यों हो गई है? जो कबीरदास हैं वो स्वयं को प्रियतमा और ईश्वर को अपना प्रियतम मानते हैं। अपने प्रियतम से मिले बिना उन्हें कष्ट का अनुभव हो रहा है, इसलिए ईश्वर के बिना उन्हें ना तो भोजन अच्छा लग रहा है, ना ही उनको नींद आ रही है। और ऐसी स्थिति इसलिए हो जाती है क्योंकि प्रियतम के बिना उनकी जो आत्मा है वो बेहाल हो चुकी है और वे उससे मिलने को तड़प रहे हैं।
क्योंकि जब तक प्रेमी प्रेमिका का मिलन नहीं होता तब तक उनको ना तो खाना अच्छा लगता है, ना ही उनको नींद आती है। प्रश्न नंबर सात, कामिन को है बालम प्यारा जो प्यासे को नीर रे, से कवि का क्या आशय है, स्पष्ट कीजिए। इस पंक्ति से कवि का आशय है कि जिस प्रकार एक कामिनी स्त्री को अपना पति अत्यधिक प्यारा लगता है और एक प्यासे को पानी अच्छा लगता है, ठीक उसी प्रकार आत्मा भी परमात्मा से मिलने के लिए उतनी ही तड़पती है, उसको भी परमात्मा से उतना ही प्रेम होता है। जिस प्रकार से एक कामिन स्त्री अपने पति के पास जाने को आतुर रहती है, आकुल रहती है, ठीक उसी तरह से आत्मा भी परमात्मा के पास जाने के लिए आकुल रहती है। आठवां प्रश्न, निर्गुण संत कवि, निर्गुण संत परंपरा के कवि हैं और यह पद बालम आवो हमारे गहरे साकार प्रेम की ओर संकेत करता है। इस संबंध में आप अपने विचार लिखिए। तो देखिए, जो संत कबीर हैं वो निर्गुण भक्ति शाखा के कवि हैं। निर्गुण का मतलब होता है कि वे परमात्मा को निराकार मानते हैं, अगोचर मानते हैं। वे मानते हैं कि परमात्मा दिखाई नहीं देता, वो केवल महसूस किए जा सकते हैं। और जो सगुण भक्ति होती है उसमें वो परमात्मा को साकार मानते हैं, मूर्ति वाला मानते हैं। वो मानते हैं कि हाँ, हमें परमात्मा दिखाई देता है और वो किसी मूर्ति में विद्यमान है। तो जब निर्गुण कवि अपने आप को स्वीकार करते हैं और फिर भी वो अप, अ, साकार की, साकार की तरह से ही उनको याद कर रहे हैं, प्रियतम और प्रियतमा की तरह याद कर रहे हैं, तो इसमें हम कहना चाहेंगे कि जो प्रेम है उस प्रेम को कवि ने सर्वोच्च महत्व दिया है, क्योंकि बिना प्रेम के तो इस संसार में भी जीना मुश्किल है और परमात्मा को प्राप्त करना भी असंभव है। तो भक्त का ईश्वर के प्रति प्रेम होता है और उस प्रेम को ही उन्होंने प्रियतम और प्रियतम, प्रियतमा के रूप में प्रदर्शित किया है। इसलिए वे निर्गुण उपासक होकर के भी कभी-कभी सगुण भक्ति की बात कर जाते हैं। तो इस प्रकार से आपका ये पाठ संपन्न हुआ। यदि आपको इस पाठ को समझने में किसी प्रकार की और परेशानी हो रही है तो आप कमेंट बॉक्स में अपने प्रश्न लिख दें और यथासंभव उनका उत्तर दिया जाएगा।